हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। अपन अभी तक जो पढ़ रहे हैं वो अपन आप एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन के बारे में पढ़ रहे हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन एग्जाम में मोस्ट इंपोर्टेंट है जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, उन्हीं की अपन जानकारी पढ़ते हैं। अब तक हमने सौ क्वेश्चन पूरा शतक लगा चुके हैं और अब हम आगे की शुरुआत करते हैं। तो आप इसमें देख सकते हैं, इसमें जो आपको दिख रहा है 101 नंबर का क्वेश्चन, यानी आपका 101 नंबर का जो क्वेश्चन होगा उसमें आप ये क्वेश्चन देखिए कि क्या लिखा है कि फाइल वाली सरफेस पर खरोच चिप्स के बनने का क्या कारण होता है। यानी फाइल वाली सरफेस, यानी आपने किसी जॉब पे फाइलिंग की और उस पर चिप्स के कारण खरोच बन गई, तो उसका क्या कारण होता है। तो उसको आप पिनिंग बोलोगे, ग्लेजिंग बोलोगे, फाइल बाइट बोलोगे या वॉर्पिंग बोलोगे। तो इसमें मुझे लग रहा है आपको पता चल गया कि इसको क्या बोलते हैं, क्योंकि फाइल में जब कोई कण फंस जाते हैं धातु के तो उसको अपन पिनिंग होना बोलते हैं, तो वो होगा पिनिंग, इसका राइट आंसर होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। इस छेनी का नाम बताइए। ये छेनी है जिसमें चेन ड्रिलिंग की हुई और उसको फिर काटने का कार्य कर सकते हैं। ये पिछले वाले क्वेश्चन में भी अपन पढ़ चुके हैं इसके बारे में। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका वेब चीजल। ये वेब चीजल होती है जो चेन ड्रिलिंग की हुई धातु को काट के अलग करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्या हथौड़े के चेहरे पर थोड़ी उत्तलता दी, दी जाती है? यानी हथौड़े के जो फेस पे थोड़ी सी, अ, जो कॉन, कॉन्वेक्स बनाया जाता है वो क्यों बनाया जाता है? प्रभावी चोट बनाने के लिए, किनारे की खुदाई से बचने के लिए, चोट मारते समय एक समान लोड की अनुमति देने के लिए, या काम की सतह को नुकसान से यानी आपने जब हैमर का फेस देखा होगा, फेस वाला सिरा, पिन और फेस दो सिरे होते हैं हैमर के, तो फेस वाले सिरे पे थोड़ा सा देखो उत्तल उठा हुआ रहता है, वो क्यों उठाया जाता है उसी का आपको यहाँ पे उसका उत्तर देना है। तो मैं कहूँगा क्योंकि इससे क्या होगा, जो आप जो चोट मारोगे तो बीच के सिरे की चोट पड़ेगी और जो किनारे वाला सिरा है उससे क्या होगा, थोड़े पे निशान, जो मेटल की सतह होती है या किसी सतह पे चोट मारो निशान बनने का संभावना बन जाती है किनारे से, तो उससे ही बचने के लिए अपन इसके ऊपर, आ, वो उसकी उत्तलता बनाई जाती है। तो इसका उत्तर होगा किनारे की खुदाई से बचने के लिए। ठीक है, फिर इस हथौड़ा का नाम क्या है? यानी आपके सामने एक हैमर दिख रहा है जो, आ, जो इसकी हैमर की जो एक्सिस है उसको काटते हुए बनाया जा रहा है, तो ये मेलेट हैमर होगा, बॉल पेन हैमर होगा, क्रॉस पेन हैमर होगा, स्ट्रेट पेन। ये एक्स को काट रहा है इसलिए इसका हमेशा नाम होगा क्रॉस पेन हैमर। ठीक है, तो इसको अपन क्रॉस पेन हैमर बोलेंगे। चलो नेक्स्ट फाइव एक सौ पाँच नंबर क्वेश्चन पढ़ते हैं। चिपिंग करते समय छेनी के अक्ष और जॉब की सतह के बीच के कोण का क्या, क्या नाम होता है? यानी चिपिंग जब करते हो तो छेनी की जो एक्सिस लाइन और जॉब की सतह के बीच का कोण, रेख कोण होता है, बिंदु कोण होता है, क्लेंस कोण होता है या एंगल ऑफ इंक्लेशन होता है। तो वो चीजल का झुकाव कोण ही होता है। जो जब चीजल और अक्ष उसको झुकाओगे तो ये आपका चीजल का झुकाव कोण कहलाता है, जिसे एंगल ऑफ इंक्लेशन एंगल बोलते हैं। तो ये जो हमेशा 40 डिग्री के लगभग रखा जाता है, तो ये इसका राइट आंसर होगा डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। फिर है धातु की वह प्रॉपर्टी जो टूटने से पहले कोई स्थायी विकृति की अनुमति नहीं देती है, यानी ऐसी धातु का गुण जो टूटने से पहले किसी विकृति विकृति में आपको अनुमति नहीं देती है, तो वो चीज़ आपकी क्या कहलाती है? उसी का तो उसमें टेनासिटी, टेनासिटी है, दूसरा है हार्डनेस, तीसरा है भंगुरता और चौथा टफनेस। तो एक भंगुरता ये जो तुरंत चोट मारते ही कोई विकृति उसमें नहीं आती, इससे पहले ही वो बिखर जाती है, तो ये इसमें इसका गुण होगा भंगुरता का गुण, ठीक है। नेक्स्ट है गहराई माइक्रोमीटर में अक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम बताइए, यानी यहाँ पे एक चित्र आपका डेप्थ माइक्रोमीटर बना हुआ है और इसके ऊपर एक कॉलर टाइप की बनी है, तो इसी का आपको नाम बताना है कि इसको क्या बोलते हैं। केप बोलते हैं, लॉक बोलते हैं, स्टॉक बोलते हैं, थिम्बल बोलते हैं। तो अपन इसको लॉक बोलेंगे, ये हमेशा माइक्रोमीटर के पढ़ने के बाद इसको लॉक करने के काम आता है, ठीक है। चलो एक अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्यों हैंड टेप लीड पर चैम्बर की जाती है, यानी जो हैंड टेप होती है जिसमें तीन टेप होते हैं, taper tape, intermediate tape, bottoming tape, तो उसमें जो टेपर लीड पर जो चैम्बर की जाती है वो क्यों की जाती है, उसी को अनिलिंग के लिए, फिनिशिंग के लिए, स्ट्रेंथ के लिए या ग्रिपिंग के लिए। तो इस पर जो पहली बार जो टेपर लीड पर चैम्बर क्यों क्यों बनाते हैं चैम्बर, उसको आगे से चैम्बर क्यों कर देते हैं, उसी का आपको तो बताना, तो वो हमेशा अलाइनिंग के लिए किया जाता है, यानी एकदम सीधा अलाइन बैठ जाए इसीलिए इसको आ, बनाया जाता है। इसका राइट आंसर होगा ए, अलिन अलिंग अलिंगिंग, यानी अलाइनिंग, आप ऐसे पढ़ सकते हैं इसको, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। ड्रिलिंग मशीन का नाम बताना, इस ड्रिलिंग मशीन का नाम क्या है? आपके सामने एक ड्रिलिंग मशीन का चित्र बना हुआ है। इस ड्रिलिंग मशीन क्या पीलर ड्रिलिंग मशीन है, गैंग ड्रिलिंग मशीन है, बेंच ड्रिलिंग मशीन है या रेडियल ड्रिलिंग मशीन है। तो ये आपके सामने देखो पिलर के ऊपर फिट है, तो इसका नाम पिलर ड्रिलिंग मशीन होगा, ठीक है। फिर इस बाहरी माइक्रोमीटर की रीडिंग क्या होगी, यानी एक बाहरी आउटसाइड माइक्रोमीटर है, इसकी रीडिंग आपको पूछिए कि इसकी रीडिंग क्या होगी। तो ये इंचों में माइक्रोमीटर बना है, तो आप पहला इसमें देखो मेन, इसके मेन डिवीजन देखिए कितना है, इसके तीन मेन डिवीजन इसने पार किया है, फिर एक सब डिवीजन भी है। तो जो मेन डिवीजन होता है उसको अपन जीरो पॉइंट वो जीरो पॉइंट जीरो पच्चीस से गुणा होता है, फिर इसका एक सब डिवीजन होता है तो उसको अपन पच्चीस से गुणा करेंगे तो एक है, तो ट्वेंटी फाइव हो गया। और फिर इसमें अपन देखो कौन सी लाइन मिल रही है, तो इसकी अपने लगभग नौवीं लाइन मिल रही है, तो पाँच और नौ, तो इसको टोटल आप जोड़ोगे सबको मिला के, तो इसमें देखो मैं बता देता हूँ कि कैसे कैसे है। इसमें तीन, तीन तो मेन वो है मेन डिवीजन, तो तीन हो गए, तीन मेन डिवीजन हो गए, इंटू कर दो इसको जीरो पॉइंट वन से, ठीक है, जीरो पॉइंट वन से गुणा हो गया। फिर है आपके कितने, एक सब डिवीजन है तो वन है, तो इसको गुणा कर दो आप जीरो पॉइंट जीरो पच्चीस, जीरो पॉइंट जीरो टू फाइव से, इससे गुणा कर दिया इसको।
Zero point zero two five से गुणा कर दिया उसको, ठीक है। अब अपने सामने है कि अब इसकी कौन सा लाइन इससे मिल रही है, तो अपने सामने नौवीं लाइन मिल रही है, ठीक है, कौन सी नौवीं लाइन, ठीक है। जब नौवीं लाइन इससे मिल रही है तो इसके लिस्ट काउंट से इसको गुणा कर दो जीरो पॉइंट जीरो वन से, तो नौ और पाँच कितने होते हैं, zero point zero zero one से गुणा कर दिया इसको। तो आप इसको देखो कितना मान आ रहा है इसको, पाँच नौ तेरह फाइव नाइन आ गए, फिर आ गए पाँच पाँच आ गए, फिर आ गए दो और एक तीन हो गए, तो ये इसका उत्तर आया C, three point point three five nine इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। इस तरह मैंने आपका इसका वीडियो भी बनाया कि लिस्ट काउंट की रीडिंग कैसे लेते हैं, आप मेरे पिछले वीडियो में जाके मेरे वीडियो में देख सकते हैं। वर्नियर बेल प्रोटेक्टर की सटीकता क्या कराती है, वर्नियर वर्नियर बेल प्रोटेक्टर उसकी सटीकता हमेशा पाँच मिनट होती है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो सी होगा, जिसके पाँच मिनट में से गुणा किया जाता है। अब इस वर्नियर कैलिपर की रीडिंग क्या होगी, यानी आपके सामने एक वर्नियर कैलिपर दिया है और इसकी रीडिंग आपसे पूछी कि इसकी रीडिंग क्या होगी, तो देख लो इसका जीरो कितनी लाइन पार करके, इसकी चालीस के पहले देख लो और थर्टी फाइव पार किया है इसने, थर्टी फाइव तो आ ही गया। अब कौन सी लाइन इससे मिल रही है देख लो, पच्चीस भी मिलाई इसने तो पच्चीस तो पचास हो गए सीधे, तो thirty five point five zero इसका लिस्ट काउंट हो जाएगा, ठीक है। डी इसका राइट आंसर होगा। चलो अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं अपन लोग। क्यों सतह प्लेट तनाव मुक्त अच्छी कास्ट आयरन से बने होते हैं, यानी जो आपकी सरफेस प्लेट होती है वो made of stress leave good quality cast iron, surface plate को अच्छे कास्ट आयरन की से क्यों बनाया जाता है, इसका कारण क्षरण को रोकने के लिए, टूटने से रोकने के लिए, विकृति को रोकने के लिए या थर्मल विस्तार को रोकने के लिए। तो क्योंकि जो विकृति है वो स्ट्रेन को रोकने के लिए ही किया जाता है, तो इसका राइट आंसर सी होगा, ठीक है। फिर है समायोज्य समानांतर ब्लॉक, यानी एडजस्टेबल पैरेलल ब्लॉक का मुख्य लाभ क्या है, एडजस्टेबल विभिन्न कोण निर्धारित करने के लिए, विभिन्न गहराई निर्धारित करने के लिए, विभिन्न लंबाई निर्धारित करने के लिए, विभिन्न ऊंचाई निर्धारित, तो इसका राइट आंसर होगा आपका डी, क्योंकि वो विभिन्न ऊंचाइयों पे आप उसको सेट करके आप कोण का मेजर कर सकते हैं, इसका राइट आंसर होगा डी, ठीक है। फिर है यूनिवर्सल सरफेस गेज के किस भाग का उपयोग आवश्यक सही पोजीशन पर स्क्राइबर सेट करने के लिए किया जाता है, यानी यूनिवर्सल सरफेस गेज के किस भाग का उपयोग आवश्यक सही पोजीशन पर स्क्राइबर सेट करने के लिए, सनक का, गाइड पिन का, रॉकर आर्म का या फाइन एडजस्टिंग स्क्रू का। तो इसमें फाइन एडजस्टिंग स्क्रू है जिसके द्वारा आवश्यक ऊंचाई पर अपन सही ऊंचाई सेट करने के लिए इसका प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं अपन, एक मीटर को मिलीमीटर में कैसे बदलते हैं। एक मीटर को अपन पता है कि मिलीमीटर एक मीटर में कितना होता है, सौ सेंटीमीटर, सौ को गुणा कर दो फिर टेन से, तो कितने हो जाएगा, तो इसका आंसर एक हज़ार एम एम हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर होगा सी। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन है, इस वी ब्लॉक का नाम बताइए। इस V block V grooved V block, single level single groove V block, double level single groove V block या सिंगल लेवल डबल ग्रूव। तो इसका आंसर होगा single level single V groove V block, यानी बी आंसर होगा इसका, क्योंकि इसमें देखो आप ये सिंगल लेवल है और सिंगल ग्रूव बना हुआ है। अगर इसमें यहाँ पे भी एक ग्रूव बना देता तब इसका आंसर अलग हो जाता। ठीक है, तो इसमें एक ही बना है, एक अगर और ग्रूव बना देता है तो ये डबल ग्रूव हो जाता, परंतु ये जो आपके सामने बना है ये single level single groove block है, इसलिए इसको अपन single level single groove V block इसका राइट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। समायोजन सेट में कॉमन अक्ष चिन्हित भाग करना, यानी एक जो दिया है इसमें रूल है, स्क्राइबर है, क्लैंप नट है या स्प्लिट लेवल है। तो आप देख सकते हो ये जो है इसका हमेशा होता है वो स्क्राइबर होता है, जो इसके द्वारा किसी जॉब पर लाइन खींचने का कार्य भी इसके द्वारा किया जा सकता है। ये राइट आंसर होगा इसका स्क्राइबर। ठीक है, स्क्राइबर हो गया। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं अपन 190 का कि राउंड बार के केंद्र को खोजने के लिए किस कैलिपर का उपयोग है, यानी किसी जॉब की छड़ को सेंटर निकालने के लिए किस कैलिपर का, inside caliper, Jenny caliper, vernier caliper. तो अपन पीछे पढ़ सकते हैं इसका राइट आंसर तो बी होगा, जेनी कैलिपर ही होता है, जो ओल्ड कैलिपर या अर्मोफ्राइड डाइट कैलिपर भी इसको बोलते हैं। तो इसका राइट आंसर आपका यही होगा, जेनी कैलिपर। ठीक है, चलो 120 नंबर क्वेश्चन, श्रेणी में ए से चिन्हित कोण का नाम बताइए, यानी अल्फ ए से चिन्हित वाले कोण का नाम बताना है। ए क्या ये अल्फा है, इसी कोण का नाम पूछा इसने। इसको रेक कोण बोलते हैं, वेज कोण बोलते हैं, कटिंग कोण बोलते हैं या क्लियरेंस कोण बोलते हैं कि इस कोण को अपन कौन सा कोण बोलेंगे। तो ये हमेशा क्लियरेंस कोण ही होता है, जो आप देख सकते हो, इसको अपन हमेशा क्लियरेंस कोण बोलते हैं। ठीक है, जो ए को दिख रहा है ये क्लियरेंस कोण है, ये वाला कोण, ये क्लियरेंस कोण है, ये आपका इंक्लाइंड कोण हो गया, ये आपका रेक कोण हो गया। इस तरह इसको निर्धारित करते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो हमारा पसंद आया है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, आप इनको ज़रूर देखें ताकि आपके एग्जाम में आपको अच्छी सी तैयारी कर सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।